दोस्तों, आप घर के अंदर इंटरनेट चलाते हो तो बहुत स्लो चलता है, कोई भी ब्राउजर चलाते हो तो बहुत स्लो चलता है। वहीं आप घर के बाहर जाते हो तो बहुत फास्ट इंटरनेट चलने लगता है, हाई स्पीड के साथ इंटरनेट चलने लगता है। आपको दो सेटिंग करना होगा, उसके बाद आप घर के अंदर भी रहिएगा तो हाई स्पीड के साथ नेट चलेगा। कोई भी ऐप्स को यूज कीजिएगा तो हाई स्पीड से चलेगा, कोई भी ब्राउजर को आप चलाइएगा तो हाई स्पीड के साथ चलेगा। तो दो सेटिंग कौन सा है इसको जानने के लिए पहले इस वीडियो को आप एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को हम शुरू कर। तो सबसे पहले अपने फोन में सेटिंग ऐप को आप ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। तो एडिशनल सेटिंग पे आप क्लिक कीजिएगा। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए आप नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन का। अगर आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो ये अबाउट फोन में जाकर बिल्ड नंबर पर सात बार आप टैप कीजिएगा तो ये डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। अगर आपको अबाउट फोन में बिल्ड नंबर का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो सिस्टम सेटिंग दिया होगा, सिस्टम सेटिंग में जाकर बिल्ड नंबर पे आप तीन से सात बार क्लिक एक बार लगातार इस तरह कीजिएगा तो ये डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। उसके बाद में डेवलपर ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे बहुत सारा फीचर आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आइएगा, स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल डाटा एलवाइज एक्टिव। इस ऑप्शन को आप ध्यान से देख लीजिए, मोबाइल डाटा एलवाइज एक्टिव ये हम सभी के फ़ोन में पहले से ऑफ ही रहता है, तो इसको आप यहाँ से ऑन कर दीजिएगा। तो आप घर के बाहर रहिए या घर के अंदर रहिए, आपकी फ़ोन की इंटरनेट डाटा हाई स्पीड के साथ चलेगा। ये तो पहला सेटिंग है। दूसरा सेटिंग जब तक नहीं कीजिएगा आपका पहला सेटिंग अधूरा ही रहेगा। दूसरा सेटिंग करने के लिए आप मेन सेटिंग में वापस चले आइएगा। मेन सेटिंग में जब वापस चले आइएगा उसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क का। हो सकता है आपके फ़ोन में कनेक्टिंग का ऑप्शन मिले, तो यहाँ मोबाइल नेटवर्क इस फ़ोन में ऑप्शन है तो मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक कीजिएगा। थोड़ा बहुत सेटिंग चेंज हो सकता है, लेकिन जो सेटिंग हम बताएंगे अपने फ़ोन में आप एक बार जरूर खोज लीजिएगा। उसके बाद आप जिस भी सिम से इंटरनेट चलाते हो उस सिम को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम। तो इस एक्सेस पॉइंट नेम पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक कीजिएगा आपको इस प्रकार का फीचर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको प्लस का आइकन मिलेगा, उसके जस्ट बगल में थ्री डॉट का आपको निशान मिलेगा। थ्री डॉट पे आप यहाँ से क्लिक कीजिएगा।
तो यहाँ पे रीसेट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो रीसेट एक्सेस पॉइंट नेम का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अगर यहाँ पे थ्री डॉट का अगर आपके फ़ोन में ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो नीचे में आपको रीसेट का ऑप्शन जरूर मिल जाएगा। नीचे या ऊपर कहीं पर भी रीसेट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा या थ्री डॉट का ऑप्शन जरूर मिल जाएगा। उसके बाद रीसेट एक्सेस पॉइंट नेम पर आप यहाँ से क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ रेड कलर में रीसेट एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन आ जाएगा। फिर से आप दोबारा यहाँ से क्लिक कीजिएगा तो ये डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग रिस्टोर्ड, ये जो एपीएन सेटिंग है रिस्टोर्ड हो गया। उसके बाद बैक आइएगा। हो सकता है आपके फोन में अगर एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो एपीएन सेटिंग का ऑप्शन जरूर होगा। इस दोनों ऑप्शन में किसी न किसी एक ऑप्शन जरूर दिया होगा, तो ये सेटिंग अपने फोन में जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद में प्रीफेड नेटवर्क टाइप का आपको ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ अगर आपका फोन फोर जी है तो फोर जी पर सेलेक्ट होना चाहिए, अगर फाइव जी है तो five G, four G, three G auto पर आपको अपने नेटवर्क को सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद बैक आइएगा, आप होम पेज पे चले आइएगा। होम पेज पे जब आइएगा तो अपने फ़ोन का एक बार स्विच ऑफ करके फिर से अपने फ़ोन को आप ऑन कीजिएगा। उसके बाद अपने फ़ोन में नेट चलाइएगा, कोई भी ऐप चलाइएगा, यूट्यूब चलाइए, फेसबुक चलाइए, इंस्टाग्राम चलाइए, कुछ भी चलाइए, आप घर के अंदर भी चलाइएगा तो हाई स्पीड के साथ आपके फ़ोन में इंटरनेट चलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।